नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme Nazo 50 vs. Realm C33 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 6.46 इंच की लेंख मिलती है विडि की बात करें तो Nazo 50 में 2.97 इंच जबकि Realme C33 में 2.98 इंच की विडि मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो नाजो 50 में 194 ग्राम्स जबकि Realme C33 में 187 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही IPS रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो नाजो 50 में 6.6 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच जबकि Realme C33 में 6.5 इंच दिस्प्ले रेजलूशन नाजो 50 में 84.88 प्रतिशत जबकि Realme C33 में 82.06 इंच प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो नाजो 50 में 400 इंच जबकि Realme C33 में 270 इंच प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंग कैमरा की तो नाजो 50 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अई अब बात करते हैं हाड़वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इन्फॉर्मेशन देखते हैं हार्डवेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, NASO 50 में Mali G57MC2 जबकि Realme C33 में Mali G57MP1 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो, NASO 50 में MediaTek Helio G96 और Realme C33 में Unisoc T612 मिलता है। बात करें RAM की तो, NASO 50 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB 6 GB की रेम मिलती है जबकि Realme C33 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 GB 4 GB रेम मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो, NASO 50 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB 128 GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Realme C33 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 GB 64 GB स्टोरेज मिल जाती है। expandable memory की बात करें तो, NASO 50 में अप्टो 256 GB जबकि Realme C33 में अप्टो 1 TB है। operating system की बात करें तो, NASO 50 में Android V11 जबकि Realme C33 में Android V12 देखने को मिलती है। battery की बात करें तो, दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है। अईए अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो, NASO 50 में 2 colors जबकि Realme C33 में 3 colors option मिलते हैं। सब information देखने के बाद बात करें price की तो, NASO 50 में 2 variant देखने को मिलते हैं। जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 12,999 रूपीज, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,499 रूपीज में मिल जाता है। वही अगर बात करे Realme C33 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं। जो की 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 10,990 रूपीज, 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 9,999 रूपीज में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Nokia G21 है दुसरा Samsung Galaxy A4 है तीसरा IQ Z65G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy F23 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भू प्लीज दोना